ओके, तो गाइस सबसे पहली चीज़ ये हमारे सिंपल फोटो आप देख सकते हो यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फोटो खराब हो रहा है। Then हमने इसको यहाँ पे काफ़ी अच्छे से एडिट किया है जो कि काफ़ी ज़्यादा औसम लग रहा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो हमारा फोटो काफ़ी ज़्यादा औसम लग रहा है। तो इस वीडियो में मैं आप सभी को कुछ इस टाइप से Face Smooth करना, बैकग्राउंड चेंज करना और इस टाइप से बैकग्राउंड कलर चेंज करना मैं सिखाऊंगा। तो अगर आपको भी सीखना है तो वीडियो को अच्छे से स्टेप बाय स्टेप वॉच करो, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको सब कुछ डिटेल में अच्छे से एक्सप्लेन करने वाला हूँ। तो अगर आपको जानना है तो अच्छे से वीडियो को जरूर वॉच करना। और साथ ही साथ अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर क्लिक करके उसको ऑल पर यहाँ से सिलेक्ट कर लेना, ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन यहाँ पे मिल सके। और चैनल पे नए हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। एंड यहाँ पे हमारा फोटो आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा औसम लग रहा है। तो बिफोर आफ्टर एक बार फिर देख लो आप, ठीक है। तो अगर आपको सीखना है तो वीडियो को अच्छे से स्टेप बाय स्टेप वॉच करना। छोटा सा वीडियो है, आप कुछ कुछ अच्छे से समझ जाओगे। तो चलिए वीडियो को हम यहाँ पे स्टार्ट कर लेते हैं। तो सबसे पहली चीज़ अपने फोटो को हम यहाँ पे ऐड करेंगे अपने Autodesk sketchbook application के अंदर। एंड यहाँ पे सबसे पहली चीज़ इस पर हम टूल पे क्लिक करेंगे, ठीक है। टूल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे हम एक नया टूल सेलेक्ट करेंगे। इसके लिए हमको आर्ट्स में आना होगा। तो इसके लिए आपको कुछ करना क्या होगा कि इस तरीके से नीचे स्क्रॉल कर लेना होगा, ठीक है। इस टाइप से हम नीचे स्क्रॉल करेंगे एंड इस तरीके से नीचे स्क्रॉल करने के बाद ये वाला टूल यहाँ पे हम सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। अब मैं इसकी सेटिंग्स आपको बता देता हूँ। तो यहाँ पे देखो हमने स्ट्रेन को रखा है इलेवन परसेंट और फ्लो को रखा है हमने सिक्स परसेंट। एंड यहाँ पे आप इतनी सेटिंग्स के रख सकते हो। इसके बाद आप क्रॉस पे क्लिक कर लेना। अब इस तरीके से थोड़ी सी साइज हम बड़ी कर लेंगे। और अब अपने फोटो की लेयर की हमको पहले एम्प्टी लेयर को डुप्लीकेट बना लेना होगा, ठीक है। तो डुप्लीकेट बना लेते हैं एंड इस तरीके से Face ko Smooth करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से राउंड राउंड करके आपको ब्रश को अप्लाई कर लेना होगा कुछ इस टाइप से। तो इस तरीके से हम राउंड राउंड शेप में ब्रश को अप्लाई कर लेंगे। तो आप भी सेम इसी तरीके से ब्रश को अच्छे से अप्लाई कर लेना। तो मैं इस तरीके से आपको बता रहा हूँ कि कैसे आपको ब्रश को अप्लाई करना है। तो सेम आप इसी तरीके से अपने ब्रश को अपने मॉडल के फेस पे अप्लाई कर लेना, ठीक है। तो इस तरीके से आपको ब्रश को अच्छे से अप्लाई कर लेना होगा जिस तरीके से मैं आपको बता रहा हूँ, ताकि आपका फेस है ना काफ़ी अच्छे से यहाँ पे Smooth हो जाए, ठीक है। तो इस तरीके से हम ब्रश को अच्छे से अप्लाई कर लेते हैं। तो आप भी इसी तरीके से सेम अपने ब्रश को अप्लाई कर लेना ताकि आपका फेस काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखने में लगे। तो थोड़ी साइज हम कम कर लेते हैं, फटाफट से अपने Face को हम Smooth कर लेते हैं। तो आप भी इसी तरीके से अपने Face को अच्छे से Smooth कर लेना। तो हम फटाफट से अपने Face ko Smooth कर लेते हैं। तो आप भी इसी तरीके से कर लेना। तो मैं वीडियो को थोड़ा सा स्किप कर देता हूँ, ये फास्ट कर दूंगा, ठीक है, ताकि आपको ज़्यादा टाइम भी नहीं लगे। तो हमारा फेस यहाँ पे Smooth हो चुका है वाकई काफ़ी औसम तरीके से। एक बार आपको फोटो बिफोर आफ्टर भी दिखा देता हूँ। तो इसकी थोड़ी लेयर की ओपेसिटी भी कम कर देंगे, लेयर को यहाँ पे मर्ज कर लेंगे। और अब देखो हमारा फेस काफ़ी औसम लग रहा है, ठीक है। अब फोटो का कलर चेंज करना है, ठीक है। तो ये बचा हुआ हिस्सा पहले है उसको हम थोड़ा Smooth कर लेते हैं यहाँ पे। तो इस तरीके से कर लेंगे। तो आप भी इस तरीके से कर सकते हो अपने Face ko Smooth, तो काफ़ी अच्छा लगेगा और काफ़ी ज़्यादा औसम लगेगा, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा Face Smooth हो चुका है काफ़ी अच्छे से। अब सिंपली अपने फोटो को यहाँ से हमको शेयर करना होगा अपने ऑटो सॉरी लाइटरूम एप्लीकेशन के अंदर, जहाँ पे हमें बैकग्राउंड को चेंज करना होगा, बैकग्राउंड का कलर। तो इसके लिए हम फोटो को सिंपली सेव कर लेंगे अपनी गैलरी में एंड डायरेक्ट आ जाएंगे अपने लाइटरूम एप्लीकेशन के अंदर, ठीक है। तो यहाँ से फोटो हम शेयर कर लेते हैं एंड ओपन कर लेते हैं अपने लाइटरूम एप्लीकेशन के अंदर। तो यहाँ से हमारा फोटो हम गैलरी में कर लेते हैं सेव एंड आ जाएंगे अपने लाइटरूम एप्लीकेशन के अंदर। तो यहाँ पर हमारा फोटो हो चुका है लाइटरूम में ओपन। अब इतना काम कंप्लीट करने के बाद आपको लाइटरूम का प्रीसेट का यहाँ पे यूज़ करना होगा। तो प्रीसेट का लिंक आपको हमेशा की तरह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं दे दूंगा, तो वहाँ से जाकर आपको इजीली डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। तो प्रीसेट का यूज़ करना काफ़ी ज़्यादा आसान है। सिंपली आपको कुछ नहीं करना, आपको क्या करना होगा कि अपना सेटिंग्स, इसकी सेटिंग्स को कॉपी कर लेना होगा, ठीक है। तो ये हमारा प्रीसेट है, इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। तो आपको कुछ नहीं करना, सिंपली थ्री डॉट पे आना है, इसकी सेटिंग्स को कॉपी कर लेना है, ठीक है।
और अपना जो भी ओरिजिनल फोटो है, फॉर एग्जांपल हमारा यही वाला फोटो जो हमने अभी रिटच किया है उसको हम सिलेक्ट कर लेते हैं वापस से एंड इस पे आके हम इसको पेस्ट कर देंगे। एंड जस्ट वन क्लिक में आप देखना जादू कुछ इस टाइप से हमारा फोटो यहाँ पे एडिट हो जाएगा, जो कि वाकई में काफ़ी ज़्यादा औसम लगेगा, ठीक है। अब बारी आती है हमारी बैकग्राउंड को ब्लर करने की। तो बैकग्राउंड को ब्लर करना भी काफ़ी ज़्यादा आसान है। बैकग्राउंड को ब्लर करने के लिए सिंपली अपने फोटो का यहाँ से हमें शेयर करना होगा अपने फेस एप्लीकेशन के अंदर, जहाँ पे अपने बैकग्राउंड को ब्लर करेंगे एकदम वन क्लिक में। तो आप देखना वहाँ पे वन क्लिक में आपका बैकग्राउंड कितना अच्छे से एडिट हो जाता है। तो यहाँ से हम क्या करते हैं, अपने फोटो को शेयर कर लेते हैं अपने फेस ऐप में। तो फेस ऐप का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो वहाँ से जाकर उसको ईजिली डाउनलोड कर सकते हो। तो हमने फेस ऐप में अपने फोटो को ओपन कर लिया है एंड यहाँ पे देख सकते हो कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने ओपन होगा। दो मिनट का लोड लेगा। तो यहाँ पे आपको अपने नेट का ऑन रखना ज़्यादा जरूरी है, तो यहाँ पे आप अपना नेट ऑन रखना, ठीक है। अब फेस को सॉरी बैकग्राउंड को ब्लर करने के लिए आपको सिंपली कुछ नहीं करना, आपको इस तरीके से सबसे लास्ट में आ जाना होगा स्क्रॉल करके। तो ये हमारा फोटो यहाँ पे ओपन हो चुका है, ठीक है। एंड लास्ट में हम आ जाते हैं। एंड लास्ट में आने के बाद आपको एक बुके का ऑप्शन देखने को मिलेगा, सॉरी लेंस ब्लर का ऑप्शन मिलेगा। आपको सिंपली इसको सिलेक्ट करके सेकंड नंबर का बुके का ऑप्शन है, आपको इसको सिलेक्ट कर लेना होगा। एंड जस्ट वन क्लिक में आप देख सकते हो आपका बैकग्राउंड ब्लर हो चुका है। ओपेसिटी आप अपने हिसाब से एडजस्टमेंट कर सकते हो, बिफोर आफ्टर देख लो, ठीक है। तो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ यार वीडियो को लाइक कर देना, एंड चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना। एंड जो एक्स्ट्रा पार्ट आ रहा है ना उसको भी हम यहाँ से रिमूव कर लेंगे अपने ब्लर का। तो बाकी आपको मतलब वो आप अपने हिसाब से कर सकते हो। बाकी आपको वीडियो कैसा लगा, सॉरी तो हाँ वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बता देना। एंड चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, जय हिंद, वंदे मातरम। तो यार चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना, एंड वीडियो अगर आया तो वॉच करो तो सब्सक्राइब करके ही जाना, ठीक है।